हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रक्षा सचिव को मानवाधिकार आयोग ने भेजा कंडीशनल समन, सैनिक की disabilitypension का है मामला। देखिए, सैनिक की disabilitypension के ऊपर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है और मिनिस्ट्री ऑफ defence भी जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आती है, तो उनके सचिव को यानी defence सेक्रेटरी को यहाँ पर कंडीशनल समन भेजा गया है under section 13 of protection of human rights act 1993। देखिए, दोनों ही बातों पर यहाँ पर विस्तार से चर्चा होगी कि disabilitypension का क्या मामला था और आखिर समन क्यों भेजा गया है। बात करें रक्षा सचिव की, तो कि रक्षा सचिव के ऊपर बहुत से समन्स और हम बात करें नोटिस भेजे जा रहे हैं, चाहे AFT हो, कोई और कोर्ट्स हो, और अब मानवाधिकार आयोग ने भी ऐसा किया है। तो देखिए, कहीं ना कहीं ये बात तो साफ है कि कुछ ऐसा हो रहा है जो नहीं होना चाहिए, वही आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं 9/10/2023 का ये एक जो कंडीशनल समन है उसकी कॉपी है to secretary defence ministry of defence. यहाँ पर देखिए लिखा गया है the case number 1408 19 7 2022, यानी 19/7/2022 का ये केस है और केस नंबर है 1408। इन रेस्पेक्ट ऑफ जगदीश चंद्र, जो जगदीश चंद्र जी हैं वो वहां पर केस लेके पहुंचे हैं। Was placed before the commission, उनके पास ये केस गया है 9/10/2023 में जो है। Upon pursuing the same the commission directed as follows. अब कमीशन ने क्या डायरेक्ट किया वो भी आप देख सकते हैं। The complainant in the instant case has alleged that he has not received his disability pension from ministry of defence, कि उनको जो disabilitypension मिलनी थी वो रक्षा मंत्रालय की तरफ से जारी नहीं की गई है। It is stated that he was diagnosed with an incurable disease while serving in the army in Jammu field in 2002। जब 2002 में वो जम्मू फील्ड के दौरान फील्ड यूनिट में थे, वहां पर उनको इनक्यूरेबल डिसीज हो गई, which was mentioned in his discharge book. But unlike other similarly placed army man, he was not given the benefit of the advance pension scheme. लेकिन उनको एडवांस पेंशन स्कीम का फायदा नहीं दिया गया। It is further alleged that despite direction of the commission in previously registered case, जो इनका देखिए पहला केस 834 19 7 2022 था, उसके आधार पर भी देखिए इनको कोई राहत नहीं दी गई है, इनको कोई भी कह सकते हैं कि सहायता नहीं दी गई। On similar issues the secretary ministry of defence has not taken any action in this matter. तो the commission observe despite direction 24 मार्च 23 में, फिर रिमाइंडर भेजा गया मई 2023 में, जुलाई 2023 में, the secretary ministry of defence under Government of India has failed to submit the additional report in light of comments of the complainant till date. तो टिल डेट तक देखिए एक बार हमने यहाँ पर उनको नोटिस दिया या डायरेक्शन के लिए बोला कि आप यहाँ पर भी अपनी रिपोर्ट दीजिए, उसके बाद दो बार रिपोर्ट के लिए आपको रिमाइंडर भेजा गया, फिर भी जो सेक्रेटरी थे मिनिस्ट्री ऑफ defence के, उन्होंने इस पर कोई भी अमल नहीं किया और कोई भी कमेंट इस पर नहीं दिया। The commission directs its registry to issue summons to secretary ministry of defence government of India under section 13 of protection of human rights act 1993 to appear before the commission on तेईस ग्यारह दो हज़ार तेईस। कि देखिए 23 नवंबर को हमारे सामने आपको पेश होना है under section 13 along with the जो रिपोर्ट है, एडिशनल रिपोर्ट देनी थी इन दिस मैटर। इस मैटर को लेकर आपको 23/11 को हमारे सामने जो है पेश होना है। अगर कंडीशनल समन की जो बात है वो यही है कि अगर आप 16/11 तक अपनी रिपोर्ट जो है पेश कर देते हैं तो आपकी जो पर्सनल अपीयरेंस है वो देखिए यहाँ पर वेव ऑफ हो जाएगी, उसको माफ़ कर दिया जाएगा, यानी आपका आना जरूरी नहीं है अगर आप 16 नवंबर 2023 तक जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर सबमिट कर देते हैं। देखिए 23/11/2023 तक का समय था, आज 26 तारीख हो गई है। हालांकि देखिए अगर मैं बात करूं इसके आगे का कि उन्होंने रिपोर्ट सबमिट किया या नहीं किया, उसकी जानकारी अभी अवेलेबल नहीं है, आप यहां पर देख सकते हैं। उसके आगे का मैंने देखिए जो national human right commission site है उस साइट पे जाके मैंने उसको पूरा निकाला। जो देखिए आप ये केस देख सकते हैं, वो डायरी नंबर है, यहाँ पर केस नंबर है 1408 और जो लेटेस्ट है कंडीशनल समन 9/10/2023 को, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अगर मैं सेकंड पेज पर चलूं तो कि यहाँ पर वही सारी चीज़ें लिखी गई हैं जो उस समन में लिखा गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं वो सारा का सारा डाटा जो है सेम टू सेम है। हालांकि अभी नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की जो साइट है उस पर 23 तारीख का क्या अपडेट है वो यहाँ पर नहीं दिखाया हुआ है। जैसे भी कोई लेटेस्ट अपडेट होगा उसके साथ भी मैं आपके साथ ज़रूर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।